नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर में तीन मई से शुरू हुई हिंसा के इक्यावन दिन पूरे हो गए हैं, लेकिन हालात सामान्य नहीं हुए हैं। इसे लेकर गृह मंत्री अमित शाह आज दोपहर तीन बजे से दिल्ली में ऑल पार्टी मीटिंग करेंगे। मणिपुर के शिक्षा मंत्री बसंता सिंह ने बताया कि मीटिंग में राष्ट्रीय पार्टियों के साथ मणिपुर के मुद्दे पर चर्चा होगी। हालाँकि इस बैठक को कांग्रेस ने बहुत लेट और नाकाफी बताया है। कांग्रेस का कहना है कि अगर मणिपुर के लोगों के साथ बातचीत की कोशिश दिल्ली में बैठकर की जाएगी तो इसमें गंभीरता नहीं दिखेगी। वहीं राहुल गांधी ने इस बैठक पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि बैठक ऐसे समय में हो रही है जब पीएम मोदी अमेरिका की यात्रा पर हैं। इससे पता चलता है कि यह बैठक पीएम के लिए महत्वपूर्ण नहीं है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा था कि ऑल पार्टी मीटिंग इम्फाल में होनी चाहिए। इस पर मणिपुर के शिक्षा मंत्री बसंता सिंह ने कहा कि जयराम रमेश को पता नहीं है कि पिछले महीने इम्फाल में एक ऑल पार्टी मीटिंग हो चुकी है। इस मीटिंग में पूर्व सीएम और कई कांग्रेस नेता शामिल हुए थे। अमित शाह के मणिपुर दौरे के समय भी विपक्षी पार्टियों की मीटिंग बुलाई गई थी। मणिपुर में जारी हिंसा के बीच कई पार्टियाँ राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग कर रही है। हालाँकि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मीटिंग में राष्ट्रपति शासन पर चर्चा की संभावना नहीं है। असम सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा की अमित शाह से मीटिंग के बाद यह फैसला लिया गया है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।